नमस्कार साथियो एक बार फिर से स्वागत है अपने यूडूब चैनल सिख्षासार्थी एजूकेशन में हम वो नहीं कि आपको रोता हुआ अकेला छोड़ देंगे हम वो भी नहीं कि आपको मजधार में छोड़ देंगे अरे हम तो आपके वो चाहने वाले हैं अगर थम गई आपकी सांसे तो हमारी सांसे जोड़ देंगे नमस्कार साथियो एक बार फिर से स्वागत है अपने यूडूब चैनल सिख्षासार्थी एजूकेशन में यह एजूकेशन ही बच्चो आपको बहुत दूर तक लेके जाएगी और एचसेसी के अग्जाम है वो जनवरी या फरवरी में होने जा रहे हैं तो बहुती सिद्दत के साथ त्यारी कीजिए इतनी सिद्दत से निभा अपना केरदार की तालियां बसती रहे और परदा गिर जाए तो बहुती हमें क्वालिटी टाइम देना है बच्चो और हमारे जी के बाए परदीप सर जी का मैं सिश्या हूँ तो उन्होंने मुझे बहुत कुछ सिखाया है और हमारे प्रिमल सर उ पूर्ज को दिपक दिखाने जैसी बाते होगी तो उनसे मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला है और बविता मैं जी है सुनील सर नरेंदर सर उनका मैं सिश्या है रहा हूं और मैं उनका उनसर का बहुत ही धन्यवाद देता हूं और एक हमारे जोग्रोफी के सर रहे हैं वो जिस दुनिया में नहीं है वो जहां भी है उनका सिरवाद मेरे साथ हमेशे हैं तो वो बहुत ही मुझे मोटिवेट करते थे लेकिन अब वो इस दुनिया में नहीं है वो तो मैं उनसर का भी बहुत ही धन्यवाद देता हूं और मैं जब भी उनसे मिलता हूं तो मैं उनके पेरों को छूता हूँ और मैं मेरे गुरु हैं उनका बहुत ज़्यादा समाने करता हूँ तो आजगे हम करंट पेर का टोपिक लेकर आया हूँ उसके वारे में हमें पढ़ने जा रहे हैं तो एक तो बच्चो कमेंट बोक्स में बता दीजिए कि आपको समझ आ रहा है क्या और हमारे टेकनिकल टीम ने ये बताया था कि कमेंट ज़्यादा आते हैं तो जो चैनल है वो उपर उठता है और जो वीडियो है वो उसकी जो लेवल है वो लेवल से उपर उठता है तो कमेंट ज्यादा से ज्यादा कीजिए बच्चो अगर डिसलाइक भी आप करोगे ना तो मुझे बहुत ही मोटिवेशन मिलेगा तो आईए बच्चो हम स्टार्ड करते हैं और जैमासरस्वधी का नाम लेकर इस्टोपी की सुरुवात करते हैं तो पिछले जो हमारे करंट पेर के क्यो क्योशनों में से आपको देखने हैं पिछली वाले वीडियो भी देख लीजिए और आई हम स्टार्ड करने जा रहे हैं बच्चो तो नुमंबर 2019 के रियाना के करंट फेर हैं तो बात कर लेते हैं पहला क्योशन है हमारा चोध्वी बिदान्सवा का प्रोटेम स्पीकर कौन चुने गए हैं तो रगुबीर जी काद्यान बेरी बिदान्सवा चेतर से चुने गए हैं और ये कॉंग्रिस के बिदायक हैं और 2014 में भी प्रोटेम स्पीकर चुने गए थे और प्रोटेम क्या होता है बच्चो प्रोटेम के बारे में बात कर लेते हैं प्रोटेम होता है लेटिन बासा से निकला हुआ सब्द है और प्रो और टेम यानि ऐस ताई सदस्य सुना जाता है जो भी विदायक चुनकर आते हैं उनको सपत दिलाने के लिए जो बृष्ट तम विदायक होता है उसको प्रोटेम स्पिकर का पत दिया जाता है और वो उन्हें सपत दिलवाता एस ताही तोर के लिए और बाद में प्रोटेम स्पिकर का जो चेन किया जाता है विधायकों के दवारा तो ये कांग्रेस के बेरी गाउं जद्दर से चुनकर आई हैं रवी रगुबीर काद्यान जी और दोजार चौदा में भी चुने गए थे प्रोटेम स्पिकर तो बच् तो समझ आ रहा है आपको ये मुझे कोमेट बॉक्स में बता दीजिए आगे हम बात कर लेती हैं सोथी बिदान्सवा के स्पिकर कोंड चुने गी हैं सोथी बिदान्सवा ज्यान चंद गुपता यानि पंस्कुला बिदान्सवाशेतर से चुने गए हैं ग्यान railroad जी गुप उसको जो स्पिकर होता है कई करण बस नहीं आ पाता तो डिप्टी स्पिकर उसका कारेबार समालता है तो रनवीर जी गंगवा नलवा विदानसवा से चुने गए हैं डिप्टी स्पिकर हैं और तेर्मी विदानसवा की स्पिकर की बात करें तो वो कौमरपाल जी गुजर थे और डिप्टी स्पिकर की बात करें तो वो संतोस यादव थी डिप्टी स्पिकर और यह ऐसा माना जाता है कि एक बार जो डिप्टी स्पिकर चुना जाता है वो दुवारा विदानसवा का मुख ही नहीं देख पाता और ये संतोष यादवजी दुबारा विदानसवा की सदस्य नहीं बनी और ये हार गई लेकिन एक लेखा बती एक मत्र महला है जो दुबारा चुन कर आये थी उसके बाद कोई भी डिप्टी स्फिकर दुबारा विदानसवा में चुन कर नहीं आया तो संतोष श्यादव जी तेरमी विदानसवा की तेरा विदानसवा कम्प्लीट होच किये आगे हम बात करते लिए एक दो क्योंस ने इंडिया जिक्के से आएगा तो वो विच विच में मैं डालता रहूँगा HDAI में भारत का कौन सस्तान है? HDAI का क्या होता है? Human Development Index में भारत का कौन सस्तान है? 129 माँ अगर 2019-18 की बात की जाए तो 130 माता, यानि एक पाइदान उपर आया है भारत. 129 मास्तान भी इसमें क्या होता है? शिक्षा और स्वास्त्य पर ध्यान दिया जाता है और human development यानि मानव को आगे बढ़ाने के लिए जो परवंद किया जाता है उसमें हमारा भारत का स्थान है एक 29 मार पहले स्थान पर जो देश है वो है नारवे अपना पहले स्थान पर देश है करनाल के फ्रीधपुर गाउं में खुदाई के दुरान एक अजारों बर्स पुराना सिविलिंग मिला है और नंदी की मूर्ती मिली है और कुशान काली ने इंटे भी मिली है करनाल के फरीदपूर गाउं में खुदाई के दुरान हजारों बरस पुराना सिविलिंग मिला है और नंदी की मूर्ति और कुषान काले इंटे भी मिली है तो ये करनाल के अंदर मिली है तो ये महत्यपून परसन हो गया नोट कर लीजिए और EFI में 50 देशों की गुड़ स्वार परत्योगिता में हर्याना की स्वेता हुड़ा ने गोल्ड मेडल जीता है तो ये पूरव सांस दिपेंदर हुड़ा जी की पत्नी है और ये हमारे हर्य प्याना के रोतक जिले से सबंद रखती है तो 50 देशों की गुड़ स्वार परत्योगिता में तो महलाओं बहुत ही अच्छे अच्छे गोल्ड मेडल उठा रही हैं आगे हम बात कर लेते हैं कतर की राजदानी दोहा में आयोजित कतर की राजदानी दोहा में आयोजित एस एक या दो मेने के बाद गोल्ड मेडल लेकर आती है तो हमारे हर्याना से सबंद रखती है तो 10 मिटल एर एर राइफल में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था तो ये महत्तपून क्यों संत्या एक बार रिवीजन कर लेती हैं और सोट सक्रीन ले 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 जिए और कॉमें बार ले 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 फिटरीन कर रिवीजन कर से सित्या वह हरी कर बारा रिवीरमीर ख़ती हैं और डिप्टी स्पिकर कौन बने है रनवीर जी गंगोवा नलवा यानी सार विदानसवा चेतर से चुने गए है और तेरे में विदानसवा की बात कीज़े तो कौमरपाल जी गुजर है और बरतमान में शिक्षा मंतरी है कौमरपाल जी गुजर और डिप्टी स्पिकर थी तेर में विदानस्वा की संतोस यादव और SDI Human Development Index में भारत का स्थान कौन सा है 139 और 2018 में कौन सा स्थान था 130 मा स्थान एक पाइदान उपर आगे 139 और पहले नंबर पर कौन सा है Human Development Index में नारवे हैं और करनाल के फ्रीदपुर गाओं में खुदाई के दोरान सिवलिंग मिला है और नंदी की मूर्तियां और कुसान का लेन इंटे मिली है और EFI में 50 देशों की गुड़ स्वार परतियोगिता में अर्याना की सुवेता उड़ा ने गोल्ड मेडल जीता है और पूर्व सांस दिवेंधरूडा की पतनी है और कतर की राजदानी दोहा में अयुजित एसियन चैंपियंशिप 2019 में मनु भाकर जी ने गोल्ड मेडल जीता है दस मिटर एर राइफल में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है तो बेटियां भी हमारे बेटों से कम नहीं है वो भी देश को उपर उठाने के लिए काम कर रही है और रियाना में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की योजना की शुरुआत भी शुरू हुई थी पाणी पत से मोदी जी आये थे उसका उदगाटन करने के लिए तो ये थे करंट फियर के कुछ क्योशन आठ ये दस क्योशन डेली लेकर आता हूं है और अच्छे बैतर डंगसी से नोट कर लीजिए नोट बुक के अंदर और दस-दस क्योशन या बीस क्योशन डेली त्यार करते हो तो भी 500-600 या नहीं 300-400 क्योशन महिने के अंदर त्यार हो जाते हैं कंट फियर से एक भी परसन नहीं कटना चाहिए तो इतनी शिदत से निभा अपना केरदार की तालियां बसती रहे और परदा गिर जाए धन्यवास आत्यों जैहिन